नमस्कार, मैं शहर समस्तीपुर में हूँ और समस्तीपुर शहर पहली बार नगर निगम क्षेत्र बनाया गया है समस्तीपुर को। सैंतालीस वार्डों की संख्या की गई है एक मेयर पद बनाया गया है और एक डिप्टी मेयर पद बनाया गया है। इसमें सैंतालीस वार्डों में वार्ड अध्यक्ष की नियुक्ति हो गई, यानी कि चुनाव होगा। उसके बाद मेयर पद के लिए एक सीट बनेगा और डिप्टी मेयर के लिए एक पद बनेगा। इसी कड़ी में हमारी यात्रा पहुँची है वार्ड नंबर बीस और हमारी मुलाकात हो रही है डॉक्टर जी डी सिंह से। अब जी डी सिंह सर के बारे में कहें तो ये बीएससी से इन्होंने ऑनर्स किया है, बीडीएस की डिग्री प्राप्त की है और ये डॉक्टर हैं। लगभग 35-40 सालों से डॉक्टर के क्षेत्र में यह अपना योगदान दे रहे हैं। इनका कहना है कि मैं उन गरीबों की भी मदद करता हूँ जिनके पास पैसे नहीं होते इलाज करवाने के लिए। यानी कि एक तरफ से कहें तो 30-35 साल से ये लगातार किसी न किसी रूप में समाज सेवा करते आ रहे हैं। अ, सर से मिलेंगे अभी। अ, सर, सबसे पहले कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
पैंतीस साल से सेवा कर रहे हैं, तो इस ये दूसरा पैदान जो है राजनीति वाला, क्योंकि अब तो पहले पैदान में डॉक्टर हैं, अब राजनीति में आ रहे हैं, तो ऐसा क्या है राजनीति में आकर के क्या विशेष करने का उम्मीद है?
देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि आज तो, पहले तो नगर निगम बना नहीं था, नगर परिषद था।
जी। जी।
नगर परिषद में जितने लोग सीमित दायरा में अपना अपना काम करते थे।
जी।
जब से ये नगर निगम बना है तो इसका दायरा विशेष रूप से बढ़ गया।
बढ़ गया है।
अब बढ़ गया है तो रेलवे परिक्षेत्र में सभी काम रेलवे ही करते थे और वार्ड कमिश्नर का कोई काम होता नहीं था।
जी।
वार्ड कमिश्नर एज केवल वार्ड कमिश्नर रहते थे और केवल एक पैड मोहर लेकर वो पाँच साल गुजार लेते थे।
काम कर जी।
लेकिन अब जब से नगर निगम बना है तो क्षेत्र का विकास होगा। और विकास होगा तो रेल रेल एरिया में भी बहुत सारा सारा डेवलपमेंट का काम है जो नगर निगम के द्वारा किया जाएगा।
तो कहीं ना कहीं विकास के मुद्दे हैं आपके साथ कि मैं विकास करूंगा इस क्षेत्र में भी, समाज सेवा तो आप कर ही रहे थे, अब आपका जो एरिया है वार्ड का, उसमें भी आ, सरकार के विभिन्न जो योजनाएं हैं उनका इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं।
जी बिल्कुल।
आधी आबादी महिलाओं की है। आ, महिलाओं की स्वरोजगार की बात नहीं होती आजकल। महिला सशक्तिकरण के नाम पर बहुत सारे योजनाएं चला रहे हैं, चले जा रहे हैं, बहुत सारे एन जी ओस वगैरह काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी महिला सशक्तिकरण की बात सिर्फ बात बनकर रह जाती है। तो महिला के स्वरोजगार के लिए आपने क्या कुछ सपने देखे हैं, उनको कैसे करेंगे?
हम लोग चाहेंगे कि महिला को अधिक से अधिक समूह से जोड़ेंगे और उनको लोन दिलाएँगे और ये सब होने पर महिला का काफ़ी बढ़ावा मिलेगा।
बिल्कुल, यानी कि महिला को, को सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाकर जीविकाओं से जुड़ाकर एनजीओ से जोड़कर उनको लाभ पहुंचाने का काम करेंगे। सर, शिक्षा व्यवस्था की बात करेंगे, चूँकि आप एक डॉक्टर भी हैं, आप शिक्षा के बारे में बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे, तो मौजूदा जो हालात हैं शिक्षा की, कोरोना काल के बाद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ है शिक्षा विभाग और शिक्षा व्यवस्था, तो शिक्षा व्यवस्था पर क्या कहना होगा?
शिक्षा शिक्षा व्यवस्था पर तो सबसे पहले है कि आज सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं हो रही है तो टाइम।